परिचय भारत के नागरिक होने के नाते इनकी रक्षा करना हमारा कर्तव्य है आईए इस पार्थ में संपत्त के बारे में और जाने आउ सीखें संपत्ती को परिभाशत करना सार्वजनिक और निजी संपत्ती में भेद करना संपत्ती के संरक्षन का महत्व बताना संपत्ती किसी व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह या सरकार के स्वामित्व वाली सभी चीजों को संपत्ती कहते हैं घर, वाहन, खेट, एतिहासिक स्मारक, रेल और डाग घर इत्यादी संपत्तियां हैं। निजी संपत्ति किसी व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह के स्वामित्ववाली संपत्ति को निजी संपत्ति कहते हैं। उदारन स्वरूप, फर्निचर, कार, घर, जमीन या आभूशन सभी निजी संपत्तियां हैं क्योंकि उनका स्वामित्व किसी एक व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह के पास होता है सरकार के स्वामित्व वाली संपत्ती को सार्वजनिक संपत्ती कहते हैं ऐसे संपत्ती का उद्देश्य आम लोगों का हित होता है ये लोगों के उपयोग के लिए उपलब्द रहती है क्योंकि सार्वजनिक संपत्ति की स्वामी सरकार होती है, इसलिए सरकार ही उन्हें बेच या बदल सकती है या नश्ट कर सकती है। निजी संपत्ति का महत्व संपत्ति का स्वामित्व किसी व्यक्ति के सामाजिक स्तर को सुधारता है। निजी संपत्ति को आपातकाल में धन के बदले बेचा जा सकता है। सार्वजनिक संपत्ति का महत्व पार्थ, अस्पताल, सडक, रेलवे स्टेशन इत्यादी सार्वजनिक संपत्ति का जनहित के उपियोग के लिए होती हैं ये जन्ता को सुविधा और सुरक्षा प्रदान करती हैं कुछ सार्वजनिक संपत्तियां, जैसे एतिहासिक स्मारक, हमारे गौरवशाली इतिहास को दर्शाती हैं, वे देश की शान होती हैं संपत्ति का संरक्षन लोगों को संपत्ति की देख भाल करनी चाहिए लोगों को ऐसी संपत्तियों में निवेश करना चाहिए जिससे अच्छा लाब मिले सार्वजनिक संपत्ति को नश्ट या विकृत नहीं करना चाहिए उन्हें सुरक्षित और संरक्षित रखना हमारी जिम्मेदारी है हमने क्या चर्चा की? किसी व्यत्ति या व्यक्तियों के समूह या सरकार के स्वामित्व वाली किसी भी चीज को संपत्ति कहते है निजी संपत्ति का स्वामित्व किसी व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह के पास होता है सार्वजनिक संपत्ति की स्वामी सरकार होती है सार्वजनिक संपत्ती जनता के उपियोग और हित के लिए होती है हमें सार्वजनिक संपत्ती की सुरक्षा और संरक्षन अवश्य करना चाहिए